दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर FD kya hai, पूरा डिटेल में जानकारी दूंगा, तो इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले बात करें दोस्तों FD के फुल फॉर्म का कि आखिर FD तो हम शॉर्ट में उसे कहते हैं, लेकिन उसका फुल फॉर्म क्या होता है, यानी पूरा नाम उसका क्या होता है, तो उसका पूरा नाम होता है fixed deposit. जी हाँ दोस्तों, fixed deposit नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि fixed deposit क्या है, लेकिन फिर भी मैं आपको डिटेल में बताता हूं कि एक फिक्स समय के लिए कुछ पैसे को जमा करना। जी हाँ दोस्तों, आप सिंपल तरीके से समझिए, एक फिक्स समय के लिए कुछ पैसे को जमा करना उसे ही fixed deposit कहते हैं। चलिए अब हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपए, दो लाख रुपए या फिर पाँच लाख रुपए हैं। आप चाहते हैं कि इस पैसे को मैं फिक्स कर दूं कहीं या कहीं बैंक में डाल दूं ताकि मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट मिले और मेरा पैसा भी सुरक्षित रहे। तो जैसे मान लीजिए आपके पास पाँच लाख रुपए है, पाँच लाख रुपए को अगर आपने बैंक में जमा कर दिया पाँच साल के लिए, दस साल के लिए या फिर एक साल के लिए या फिर दो साल के लिए, तो उसे ही fixed deposit कहा जाता है। जैसे मान लीजिए आपके पास पाँच लाख रुपए आपने बैंक में जमा कर दिया पाँच साल के लिए, अगर आप बीच में पाँच साल से पहले उसे कभी नहीं विड्रॉ करते और पाँच साल के बाद उसे निकालते हैं तो उसमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा आपका होता है। तो आपने सिंपल तरीके से समझ लिया कि fixed deposit क्या होता है, एक फिक्स समय के लिए कुछ पैसे को जमा करना, उसी को हम fixed deposit कहते हैं। उसके बाद बात करें कि इसमें इंटरेस्ट रेट आपको ज़्यादा मिलता है। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि आप एक बहुत बड़ा अमाउंट बैंक को दे रहे हैं, फिक्स कर रहे हैं, मतलब आप बीच में उसे विड्रॉ नहीं करेंगे, इसीलिए उस पर आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलता है। जैसे मान लीजिए आपके पास दो लाख रुपए है, पाँच लाख रुपए हैं और डायरेक्ट पाँच लाख रुपए को आप बैंक में जमा कर रहे हैं, यानी बैंक को पाँच लाख रुपए दे रहे हैं आप पाँच सालों के लिए, दस सालों के लिए, जितने साल के लिए आप देंगे उतना ज़्यादा ही इंटरेस्ट रेट आपको मिलेगा। यानी इसमें यही फ़ायदा है, इसीलिए लोग ज़्यादातर इसे इंटरेस्ट करते हैं, यानी FD करते हैं, यानी fixed deposit करते हैं, ताकि उनको ज़्यादा इंटरेस्ट यहाँ पे मिले। इसीलिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर में FD. जिसके पास पैसे होता है और वो ज़्यादा इंटरेस्ट कमाना चाहता है तो FD ही करता है। उसके बाद बात करें कि अगर समय पूरा होने से पहले अगर इस पैसे को आप निकालते हैं, विड्रॉ करते हैं, तो इसमें आपको ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिलेगा। यही इसका डिसएडवांटेज है दोस्तों। अगर जैसे मान लीजिए आज आपने fixed deposit किया पाँच साल के लिए पाँच लाख रुपए और आप तीन तीसरे साल या फिर चौथे साल उस पैसे को निकाल लेते हैं तो आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, पैसा तो आपका निकल जाएगा, ऐसा नहीं कि आप चाहें तो आप आज fixed deposit करते हैं निकाल सकते हैं, लेकिन उसका बेनिफिट फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा, तीन साल बेकार चला जाएगा, यानी ज़्यादा फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा। इसे समय पूरा होने पर ही निकालें। जी हाँ दोस्तों, ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि इसे समय पूरा होने पर ही निकालें क्योंकि आप FD करते हैं कुछ फ़ायदे के लिए ही करते हैं, कुछ सोच के करते हैं कि मेरे पास पाँच लाख रुपए है, मैं इसे इन्वेस्ट करता हूँ, FD करता हूँ, fixed deposit करता हूँ ताकि मुझे पाँच साल बाद ज़्यादा पैसा मिले। लेकिन समय पूरा होने से पहले इसे विड्रॉ कर लेंगे तो आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। इसीलिए आप इसे समय पूरा होने पर ही निकालें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको FD के बारे में पूरा डिटेल मिल गया होगा। फिर भी कोई डाउट है या फिर कुछ रह गया हो तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.